नमस्कार, जय CLC.
नमस्कार, जय CLC. मैं समर चौधरी।
मैं नीलेश प्लानिया।
आज आपको जैसे पता है 12 मई 2024 को पूरे राजस्थान में STSE 2024 कंडक्ट हुई है। तो आज इस वीडियो के द्वारा हमारी टीम सीएचएस पूरे एक पेपर क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ दोनों का एक डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशन आपके लिए लाई है, जिसमें आप पूरा डिटेल सॉल्यूशन देख सकते हैं और हमारी आंसर की से आप देख सकते हैं कि आपके इस एग्जाम में कितने नंबर बन रहे हैं।
जी।
जैसे कि बच्चों से और टीचर से बात हुई, इस बार का पेपर नो डाउट पिछली बार से थोड़ा आसान रहा है।
आसान रहा है।
दूसरी चीज़ ये भी है कि इस बार की जो स्ट्रेंथ है वो लास्ट ईयर से काफ़ी कम बैठी है, क्योंकि जनरली STSE नवंबर या दिसंबर में होता है, बट इस बार यही एग्जाम मई तक पोस्टपोन हो गई है।
दिसंबर में हो जाती है।
थोड़े कम बच्चों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है, जिससे हमें लगता है कि जो लास्ट में एक जो मेन अपनी जिस चीज़ की लड़ाई जो कट ऑफ है टॉप ट्वेंटी में आने की, वो पिछली बार से थोड़ी कम आ सकती है, क्योंकि इस बार बच्चा कम बैठा है।
हाँ, टॉप ट्वेंटी। हाँ हाँ। जी।
बाकी अच्छा आसान पेपर रहा, बच्चों ने अच्छा परफॉर्म किया, जिसकी भी एक अच्छी एक अच्छी प्रैक्टिस थी, अच्छा उसने दो साल नाइन्थ और टेंथ में अच्छी प्रिपरेशन की है, उसके लिए पेपर बहुत आसान था।
उसके लिए आसान था सर।
उसको उसके लिए कोई सा एक, कोई भी ऐसा सवाल नहीं था जो उसको लगा कि मैंने कभी सॉल्व नहीं किया या मैंने मेरे कभी मॉड्यूल या शीट में कभी सवाल ना देखा हो।
हाँ नहीं सर, जो अपने माइनर्स लगे हुए थे, कई क्वेश्चंस डायरेक्ट वहाँ से क्वेश्चंस भी आए हैं। जैसे मैं पेपर सॉल्व कर रहा था, टीचर्स का भी कहना था कि सर ये ट्वेल्थ के जो पेपर्स में आ रहे हैं इसमें मैथ का डायरेक्ट क्वेश्चन आ रहा है, फिजिक्स के क्वेश्चंस भी आ रहे हैं, तो वो भी बच्चों को, अपने वाले बच्चों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिला है सर।
तो बाकी आप, आप और कुछ आप अपने व्यूअर्स को बोलना हो?
उसमें सर ये है कि जो एज यूजुअल एज हमेशा की तरह STSE के अंदर नाइन्थ और टेंथ का जो रेशियो रहता है वो भी इस बार वो कर रहा है, फोर्टी परसेंट नाइन्थ का, सिक्सटी परसेंट टेंथ का। पेपर का लेवल जैसे आपने बताया है टीम सीएचएस के साथ डिस्कस करते हुए कि पेपर का लेवल लास्ट ईयर के कंपैरिजन में बहुत ईजी था, बट नंबर्स ऑफ स्टूडेंट भी बहुत कम बैठे थे, तो नो डाउट कि मेरिट जो है वो थोड़ी सी कम ही रहेगी। और देखते हैं अब क्या रहता है क्या नहीं रहता है।
और जो भी अभिभावक इस वीडियो को देख रहे हैं उनको मैं बताना चाहूंगा कि CLC पिछले 29 साल से NEET और JEE में एकदम पैरेलल काम कर रही है और पैरेलल रिजल्ट निकाल रही है, जिसका एक बहुत अच्छा एग्जांपल हमारे इस साल का रिजल्ट है JEE मेंस का, जहां पिछले साल अट्ठानवे परसेंटाइल से ऊपर हमारे 17 बच्चे थे, इस बार हमारे लगभग 4 गुना बढ़कर वो बच्चे 64 पर हो गए।
चौसठ हो गए।
दूसरा, अभी जो NEET का एग्जाम हुआ है 5 मई को, जो एक्सपेक्टेड की है उसके अकॉर्डिंग CLC का लगभग 43 बच्चा 700 प्लस से ऊपर स्कोर कर रहा है, जो कि एक बहुत ही अच्छी संख्या है। लास्ट ईयर की संख्या हमारी 2 पे थी, जो 2 से लगभग 20 गुना से भी ज्यादा होकर 43 पर आ गया है।
और ये तो क्लासरूम के बच्चे हैं सर।
ये और ये सिर्फ हमारे SIKAR क्लासरूम के बच्चे हैं। तो अगर आप अपने बच्चे के लिए एक बहुत अच्छे प्लेटफॉर्म की सर्च पर हैं फॉर NEET और JEE या NDA की प्रिपरेशन के लिए, तो आप जरूर CLC आएं, CLC विजिट करें। CLC अपनी ब्रांचेस SIKAR, जयपुर, अलवर और बीकानेर विजिट करें और वहां जाके डिफरेंस पाएं कि CLC और बाकी coaching institutes में क्या फर्क है।
और सर CLC स्कूल विंग्स में भी है।
और बिल्कुल CLC स्कूल विंग्स में भी है। बहुत पेरेंट्स हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, जिनके बच्चे अभी छोटे हैं, जिनको अपने बच्चे के लिए अच्छी स्कूलिंग के लिए तलाश में है, तो अगर आप अपने बच्चे के लिए अच्छा सीबीएसई स्कूल के लिए सर्च में है, तो आप CLC का जो CLC इंटरनेशनल स्कूल है, जो चेलासी में है, एक चालीस बीघा में फैला हुआ सुंदर सा कैंपस है, आप वहां जाएं, विजिट करें।
और अगर आप आरबीसी स्कूल की तलाश के अंदर हैं तो आपके पास है केवीएम, जो छठी से लेके बारहवीं तक अपने बैचेज रन करती है। इलेवेंथ ट्वेल्थ के अंदर उसके पास स्ट्रीम है, आर्ट्स है, एग्रीकल्चर है और साइंस स्ट्रीम है। और अगर आप बच्चे को चाहते हैं कि सिक्स क्लास से ही उस बच्चे का एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट देना चाह रहे हैं, उस बच्चे का बेस तैयार करना चाह रहे हैं, तो आपके पास ऑप्शन है C H S, C L C high school. और इस बार समर सर NDA का रिजल्ट आया है जिसके अंदर तैंतालीस बच्चे अपने क्लासरूम के बच्चे एग्जाम में बैठे थे, जिनमें से आठ बच्चे हैं जो प्योर NDA विंग से रिटर्न क्वालिफाई हैं।
हाँ बिल्कुल,
वैसे तो अपने पंद्रह बच्चे हैं, लेकिन सात अपने JEE विंग से हैं और आठ अपने NDA विंग से हैं।
NDA विंग से, बिल्कुल। तो जो भी पेरेंट्स और बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं वो CLC आए, विजिट करें। CLC हर थर्सडे का अपना नया बैच ओपन करती है, तो आप आए और CLC विजिट करें। जय CLC।
जय CLC।
Dear students, welcome to the solution of STSE class 10th. Here is the solution of physics. Come on. There is the question first. The motion of an object is said to be uniform circular motion if the object is so uniform circular motion है, then the velocity is moving. When, when we are moving in a circle, the velocity is always changes due to the change of direction. But we have to take the constant speed. Then the constant speed is there, then the motion is uniform circular motion. Next option, next question is, a body is moving on a circle of radius r. When it completes half circle, then the distance and displa-, uh, displacement. ये half circle है, then the displacement will be this one. This is the diameter, that will be 2r, and the distance will be half circumference, that will be pi r. This is the right option. Next question is, a bullet of mass 30 gram is horizontally fired with a velocity of 300 meter per second from a pistol of mass 6 kilograms. The recoil velocity, then by conservation of momentum, mass of pistol is capital M and velocity, recoil velocity is capital V, then the velocity of recoil velocity of gun will be mv upon capital M. This is M is 30 gram, gram is converted into kg, and velocity is 300 meter per second, and the mass of the pistol is 6. This will be 9 by 6, that is 1.5 meter per second, and this will be opposite to the velocity of the bullet. Next option, next question, there is a constant force acting on an object of mass 6 kilograms for 4 seconds. Increase in velocity by Newton's second law of motion, F is equal to de del P by del T, del P M V2 minus V1 by del T. Mass is given 6 kg, velocity में चेंज जो है वो है 9 minus 5 upon time is 4, 6 into 4 by 4, that will be 6 Newton. This is the right option. Next question, the weight of the body of mass 10 kg in free falling artificial satellite. यहाँ पर एक्सीलरेशन जो रिजल्टेंट होता है that is g minus acceleration जो होता है वो g माइनस जी हो जाता है, यानी एक्सीलरेशन रियल में टुवर्ड्स द अर्थ जीरो होता है। That is g dash m g dash is weight, that will be 0, that is in weightlessness condition. A force F is acting on a area A. If the force is doubled, then the pressure, pressure P is equal to F by A. Initial pressure P dash will be F dash upon A dash. F is doubled 2F and area is halved, then A by 2, that will be 4 F upon A. It means this is 4 times of initial pressure. 4 times is the right answer. Next, next question. If the distance between two objects is r, then the gravitational force between them F proportional to m1 m2 by r square. This means F is proportional to 1 upon r square. This is the right answer. Next question. A force of 14 Newton displaces a body of 70 centimeter in its direction. This means W is equal to force into displacement in its direction. Force is 14 Newton and displacement is 70 centimeter. Centimeter is converted into meter, that will be 98 by 10. It means 9.8 joule. This will be the right answer. Next option, from the given diagram, the ratio of potential energies for Y and body X, then UY by UX will be M G H upon, this is the 2m into G into 3h by 4, 2 2 M G H M G H, this 2 will be in upward, 2 by 3. This is the right answer. Next question. If the mass of an body is halved and velocity is doubled, then its kinetic energy will be. Kinetic energy is the formula 1 upon 2 m v square, and the new kinetic energy Ke dash 1 by 2 m is halved, m by 2, and velocity is doubled, 2v square, 1 by 2 m 4 v square, 4 m by 2 also here 2, this is the 2 into m v square by 2. It means this is the initial kinetic energy. The new kinetic energy will be double of the initial kinetic energy. This is the right answer. Next question is, if the given wave diagram wavelength, wavelength is the total length of one wave, that this is given the half wave, then the new full wave will be just double of it. It means the right answer will be 12 centimeter and amplitude is the maximum displacement, that is given 3 centimeter. This is the right answer. Next question is, the vibrations of the particles of the medium in transverse wave. Transverse wave, when they are moving in x direction, then the velo-, uh, particles will move perpendicular to the direction of motion of wave. This is the transverse wave that will be vertical to the direction of the wave. Focal length of a concave mirror. Focal length is 15 centimeter, then the center of curvature radius will be 30 centimeter away. Distance radius will be 30 centimeter. Then if the, we consider the Q as the center of curvature, it means the distance of the object and the image will also be there. That will be the same as point Q. Next of next question is, in the given figure, the refractive index of device A will be, refractive index we know mu is equal to sin I by sin R, then sin I, I is 45 and R is 30 degree. This means sin 40 की वैल्यू अपन 45 की वैल्यू पुट करेंगे 1 by root 2 and the value of sin 30 will be 2 by 1. This will be 2 by root 2 means root 2. This is the right answer. Next question. If the height of the object and images, image की height दी है कितनी 6 and object की height is, height is magnification will be height of image upon object, that is 6 by 3, that will be 2. The right option is this one. Next question is, the process of splitting white light into 7 constituent colors is called. Then this is the definition only, dispersion, 7 lights में divide होना. The danger indicator signals are red in color because red जो color होता है वो ज़्यादा दूर तक हमें दिखाई देता है, we can see very far. So it is due to the scattering of the light is minimum. Red light का जो red जो color है उसका scattering minimum होता है, that is the reason. Next question is, the muscles of the iris controls. Muscles क्या करती हैं? Size of pupil को control करती हैं.
Which of the following statement, next question is, which of the following statement is true on the basis of the given circuit diagram? When the parallel combination is there, current is divided and current will flow in the resistance more, that is small. So here is the smallest resistance is 20, the current will be maximum in this one, the current I2 will be maximum. 5 ohm resistor is producing 80 joule of heat per second. H is equal to VIT, V square by RT and I square RT. Then H is given and this we can use this one, H is equal to V square by RT. H is given 80, V square we have to find V, R is given 5 and time is 1 second, per second heat is given. 80 into 5 is equal to V square, then V will be 20 volt. This one is the right answer. Next question. Two wires of same material M and N are of length 15 centimeter and 30 centimeter. Here is the answer. Same materials. Resistivity is the property of matter and matter is same. The resistivity ratio will be same for both the wires, 1 ratio 1. Next question is, at the time of short circuit, जब short circuit होता है तो current क्या हो जाती है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। Next question is, in which order are the electric instrument generally connected in the domestic electric circuit? Domestic electric circuit में सभी जो apparatus होते हैं वो normally किस में connect किए जाते हैं, हमारे houses में, parallel में। This one is the next question. True for a Fleming right a left hand law, Fleming's left hand law. This is the thumb will be direction of motion or force on charge होता है. This is the magnetic field and this is the current I. And here is given the middle finger towards the direction of magnetic field, that is wrong. Third option forefinger, ये भी नहीं होगा, क्यों नहीं होगा? Forefinger is towards the direction of electric current, this is also wrong. This is the right answer. Thumb is in the direction of motion of the conductor. This is the right answer. Next question. How much work is done in moving a 4 coulomb charge between two points of potential difference of 16 volt? Work done is equal to हो जाएगा Q into V. Q 4 coulomb into voltage is given, potential difference is 16, that will be 64 joule. This is the right answer. This all is solution. Thank you.
Hello everyone, आज हम टेंथ क्लास STSE का पेपर सॉल्व कर रहे हैं। केमिस्ट्री वाला पोर्शन हम लोग देखेंगे यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर 26 टू 50। Now started. Question number 26, most compressible substances among the following is. अब देखो कंप्रेसिबल पूछा है, मीन सीधी सी बात हम गैस की बात कर रहे हैं। गैस लिक्विड और सॉलिड के अंदर से मैक्सिमम कंप्रेसिबल गैस होती है और उसमें गैस का एक ही ऑप्शन के बने ऑक्सीजन, तो ये करेक्ट ऑप्शन उसका होगा। मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस पूछा है। अब आइस बेटा जीरो डिग्री सेल्सियस पे मेल्ट होती है, मीन 273.15 केल्विन पर, जीरो डिग्री सेल्सियस बोल दीजिए या 273 केल्विन बोल दीजिए, बात एक ही है। Directly solid is obtain on cooling the vapour of ammonium chloride. अब देखो उल्टा प्रोसेस पूछा है, अमोनियम क्लोराइड की वेपर को कूल करना है, चिल करना है, उससे अपन सॉलिड बना रहे हैं, यानी कि गैस को सॉलिड में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो उस प्रोसेस को हम डिपोजिशन बोलते हैं। उल्टा पूछता सॉलिड टू गैस में कन्वर्जन तो उसको सब्लिमेशन बोलते हैं, तो फिलहाल इसका आंसर है deposition. Solute and solvent in tincture of iodine respectively. अब टिंचर ऑफ आयोडीन का मतलब होता है mixture of iodine and alcohol. Iodine and alcohol जिसमें आयोडीन कम अमाउंट में है तो ये सॉल्यूट है, ये ज़्यादा अमाउंट में है तो ये सॉल्वेंट है। तो ये सॉल्यूट और सॉल्वेंट अपन से यही पूछा है सॉल्यूट सॉल्वेंट कौन कौन है, तो आयोडीन और अल्कोहल है। नेक्स्ट पूछा एग्जांपल ऑफ जेल, याद रखने का क्वेश्चन है, चीज लिक्विड एंड सॉलिड को जेल बोलते हैं, यानी कि जब डिस्पर्स्ड फेज लिक्विड हो, डिस्पर्शन मीडियम सॉलिड हो, तो लिक्विड का सॉलिड में जो कॉलोइडल सॉल्यूशन बनेगा उसको अपन क्या बोलेंगे, जेल। उसका एग्जाम्पल है cheese. Suitable method for separation of pigments from natural colours is. अब सेपरेशन की टेक्निक पूछी है तो क्रोमेटोग्राफी याद रखिएगा, क्रोमो मीन कलर, कलर को सेपरेट करने की टेक्निक को हम क्रोमेटोग्राफी बोलते हैं। Atomicity of phosphorus molecule, phosphorus molecule का फॉर्मूला है पी फोर, यानी कि इसमें चार एटम अटैच हैं, फोर एटम यदि अटैच है तो इसकी एटोमिसिटी बनेगी टेट्रा एटोमिसिटी, यानी कि इसमें एटोमिसिटी की वैल्यू है फोर। नेक्स्ट है symbol of sulphide and sulphite. Sulphide and sulphide, sulphide होता है बेटा एस माइनस टू, सल्फाइड है S O three minus two, जो एस माइनस टू और S O three minus two option में गिवन है फर्स्ट में, यही इसका आंसर होगा। नेक्स्ट है जीरो पॉइंट वन मोल सोडियम में टोटल एटम कितने होंगे। अब एटम पूछा है अपन से, वो भी जीरो पॉइंट वन मोल के अंदर। मोल बराबर होता है वैसे तो एन अपॉन एन ए, इधर से नंबर ऑफ मॉलिक्यूल फाइंड करेंगे तो मोल इंटू एन ए, मोल की वैल्यू है जीरो पॉइंट वन, एन ए की वैल्यू है six point zero two two ten to the power twenty three, solve करेंगे बनेगा six point zero two two ten to the power twenty two, जो कि हमको गिवन है थर्ड ऑप्शन के अंदर। अगला पूछा है कि maximum number of electrons accommodate in the outermost orbit. Orbital नहीं बोला है यहाँ पे, यहाँ पे ऑर्बिट बोला है, यानी कि शेल की बात कर रहा है कि किसी भी एटम की आउटरमोस्ट सेल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, तो मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन यहाँ पे पॉसिबल है, आठ ही आंसर आएगा।
ये एक एवरेज एटॉमिक मास का क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन बता देता हूँ करने का तरीका। एटॉमिक मास की वैल्यू गिवन है 35, 37, रेशियो गिवन है इनका थ्री रेस टू वन। तो पूछा है एवरेज कितना होगा। पहला एटॉमिक मास इंटू उसका मास परसेंटेज, दूसरा एटॉमिक मास इंटू उसका मास परसेंटेज या रेशियो, और टोटल में करेंगे थ्री प्लस वन। इसको पूरे को हम सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने पर ये वैल्यू बनती है 35.5, मल्टीप्लाई 100 से कर लेना ताकि परसेंटेज निकल के आ जाए, तो इसका आंसर बनेगा 35.5। Number of electron present in M shell. अब एम शेल का मतलब क्या है यहाँ पे, एल्यूमिनियम एटम बोला है, एटॉमिक नंबर है 13, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनेगा one S two, two S two, two P six, three S two, three P one. ये इसका फर्स्ट सेल के, ये इसका एल सेल, ये इसका एम शेल। क्वेश्चन में पूछा है एम सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, दिख रहा है साफ साफ 3 इलेक्ट्रॉन है। Name of the gas obtained from thermal decomposition of calcium carbonate. अब बेटा कैल्शियम कार्बोनेट बोला है, इसको हम थर्मली डिकम्पोज करेंगे तो बनेगा कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड गैस। अपन से गैस के बारे में पूछा है, गैस कौन सी है, तो C O two, carbon dioxide gas. Next lead nitrate, इसको डिहीट किया तो पूछा है वाई बना, वाई क्या है। अब लेड नाइट्रेट को हीट करेंगे तो कंपाउंड बनता है लेड ऑक्साइड, साथ में गैस निकलती है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन। और इस गैस के बारे में बता रखा है, गैस कौन से कलर की निकलती है यहाँ पे, ब्राउन कलर की निकलती है। Next, correct statement about the statement about the reaction is. यहाँ पे देखो साफ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन दे रखी है। डिस्प्लेसमेंट का कॉन्सेप्ट है कि हाईली रिएक्टिव मेटल जो है वो लेस रिएक्टिव मेटल को डिस्प्लेस कर सकती है सॉल्यूशन के अंदर से। इसका मतलब यहाँ पे आयरन ज़्यादा रिएक्टिव है कॉपर के कंपेयर में। ऐसा ऑप्शन गिवन है, ये रहा F is more reactive as compare to copper, बिल्कुल सही ऑप्शन है। 40 का 1 ऑप्शन आएगा first answer. 41, the gas produced on the reaction of, uh, zinc granule with dilute sulphuric acid. Zinc पर सल्फ्यूरिक एसिड की रिएक्शन से क्या बनेगा, तो बेटा ये भी जिंक सल्फेट और गैस कौन सी रिलीज करेंगे हम, hydrogen. Acid present in vinegar, vinegar में कौन सा एसिड है लिखवा रखा है क्वेश्चन में, एसिटिक एसिड, ये रहा थर्ड ऑप्शन, डायरेक्ट आंसर है। Gas responsible for the make cake soft and spongy, याद करो बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा को जब हीट करते हैं तो गैस रिलीज होती है C O two, C O two responsible to make, uh, food items fluffy and spongy. इसका आंसर आएगा आपके C O two, carbon dioxide. Most ductile metal, simple gold. Amphoteric oxide, amphoteric oxide ये रहा एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, एल्यूमिनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड दोनों एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स है, डायरेक्ट क्वेश्चन है। Alloy made from mercury, mercury के किसी भी एलॉय को हम अमलगम बोलते हैं, चाहे वो किसी भी मेटल के साथ में हो, amalgam.
Anion of carbon, carbon का एनायन फॉर्म। अब कार्बन के आउटर मोस्ट में चार इलेक्ट्रॉन है, चारों को आप मान लो चार इलेक्ट्रॉन है, ऑक्टेट कंप्लीट करना है, चार और गेन करेगा, एनायन बनाना है तो गेन करेगा तो बेटा फॉर्मूला बनेगा C minus four. Major component of biogas is methane, direct याद रखने क्वेश्चन है। Formula of next successive membrane, uh, member for C three H six in the homologous series. C three H six का नेक्स्ट होमोलोगस मेंबर पूछा है। होमोलोगस मेंबर में डिफरेंट होता है सी एच टू ग्रुप का, मतलब यदि हम इसमें सी एच टू ऐड करते हैं, थ्री और एक one, four carbon, six plus two eight hydrogen, तो ये इसका आंसर बनेगा सी फोर एच एट, जो कि ऑप्शन नंबर, uh, वन में गिवन है। And the last question, organic compound obtained from reaction with acid and alcohol. ये सिर्फ ऐसा कहना चाह रहा है कि एसिड और अल्कोहल के यदि हम रिएक्शन कराते हैं तो कौन सा कंपाउंड बनेगा, तो बेटा एस्टर बनता है, याद रखने का क्वेश्चन है। Acid plus alcohol convert into ester, ester ये अपना सेकंड ऑप्शन के अंदर। ये अपनी कंप्लीट, ये अपनी कंप्लीट केमिस्ट्री का सॉल्यूशन था। आई होप आपके सारे क्वेश्चन सही हुए होंगे। फिर भी कोई डाउट रह जाए तो उसके बारे में आप बात कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, CLC में कभी भी आके बात कर सकते हैं। और बेस्ट ऑफ लक आपके लिए, पेपर आपने अच्छा दिया, बहुत मेहनत की, थैंक यू, शुक्रिया।
हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस कर रहे हैं STSE के एग्जाम के लिए और इसमें सब्जेक्ट हमारा जो चलेगा वो होगा बायोलॉजी। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो है, फर्स्ट क्वेश्चन है the cell organelle by which lysosomes are formed. Lysosomes की फॉर्मेशन कौन से सेल ऑर्गेनली के थ्रू होती है? यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया, प्लास्टिड्स, गोल्गी एपरेटस या वैक्यूल्स। डायरेक्टली आंसर है यहाँ पे कौन सा हो जाएगा? गोल्गी एपरेटस ऐसी स्ट्रक्चर होती है जिससे आगे किसकी फॉर्मेशन हो जाती है? लाइसोसोम्स की फॉर्मेशन होती है। तुम्हारा आंसर आएगा second option. Now the next question is the plasma membrane is mainly made up of. जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो मेनली किससे बनी हुई होती है यहाँ पे? Lipids and proteins. Directly answer है क्योंकि लिपिड्स जो प्रेजेंट होते हैं उसके मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं इस तरीके से अरेंजमेंट के साथ में ये प्रेजेंट होते हैं, और लिपिड के साथ में कौन प्रेजेंट है यहाँ पे? प्रोटीन के मॉलिक्यूल्स। तो हमारा आंसर फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा। Now the next question is Marchantia belongs to. Marchantia किससे बिलोंग करता है यहाँ पे? जिम्नोस्पर्म्स, थैलोफाइटा, टेरिडोफाइटा या ब्रायोफाइट्स। यहाँ पे आंसर डायरेक्टली है ब्रायोफाइट्स के लिए amphibians of the plant kingdom भी जिसको हम बोल देते हैं। यहाँ पे आंसर आएगा fourth option. Now the next question is the atmosphere of Mars constitutes up to 95 to 97% gas. कौन सी ऐसी गैस होती है यहाँ पे अमाउंट के अकॉर्डिंगली कार्बन डाइऑक्साइड गैस हो जाएगी। हमारा आंसर फोर्थ ऑप्शन के लिए आएगा यहाँ पे। Now our next question is Green manure, manure की फॉर्मेशन बताया, prepared from sun hemp, moong and guar helps in enriching the following elements in soil. Soil के अंदर कौन से एलिमेंट को एनरिच करने का काम कर रहा है हमने यहाँ पे बताना है। पोटेशियम एंड मैग्नीशियम ये नहीं होता, कार्बन एंड हाइड्रोजन ये भी नहीं आएगा। हमारा आंसर क्या आएगा, नाइट्रोजन एंड फॉस्फोरस के लिए आ जाएगा हमारा आंसर। तो option number third is correct. Now the next question is which of the following is an effective process for absorbing water in plants at night? Particular बोला है कि नाइट के टाइम पीरियड पे कौन सी ऐसी प्रोसेस होती है जो इफेक्टिव प्रोसेस की तरह काम करेगी, तो वहां पे कौन सी हो जाएगी, रूट प्रेशर होती है जो नाइट के टाइम पे काम करती है। इवेपोरेशन डे टाइम पीरियड में चल रहा है, ट्रांसपिरेशन पुल ट्रांसपिरेशन होती है डे टाइम पीरियड में, सक्सेशन का तो इसमें रोल ही नहीं होता, सक्सेशन तो एक ऐसी प्रोसेस है जो आगे कंटिन्यूएशन के साथ हो जाती है। तो हमारा आंसर क्या आएगा, फर्स्ट ऑप्शन हमारा आंसर आएगा। Now our next question is which of the following is a plant hormone that promotes cell division? Cell division को बढ़ाने का काम कौन सा हार्मोन कर रहा होता है? ऑक्सिन, एब्सिसिक एसिड, साइटोकाइनिन या फिर जिब्रेलिन। डायरेक्टली आंसर है इसके अंदर कौन सा करता है, साइटोकाइनिन काम करता है जो सेल डिवीजन में काम करेगा। आंसर आएगा यहाँ पे सेकंड ऑप्शन के लिए आ जाएगा। Now the next question is the group which expressed recessive character. दो टाइप के कैरेक्टर्स पढ़ते हैं हम, एक डोमिनेंट कैरेक्टर, एक रिसेसिव कैरेक्टर्स के लिए होता है। रिसेसिव कैरेक्टर ऐसा है जो डोमिनेट के साथ रह के अपने आप को शो नहीं कर पाते। तो यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, राउंड एंड येलो, ये तो दोनों के दोनों फॉर्म कैसे है, डोमिनेट है, तो हमारा ये आंसर हो नहीं सकता क्योंकि क्वेश्चन में तो क्या पूछा है, recessive character. Wrinkled and yellow, yellow भी डोमिनेट होता है तो ये भी आंसर नहीं आ सकता इसके अंदर से। Now round and green, round भी डोमिनेट होता है तो ये आंसर भी नहीं आ सकता आपका। बचे क्या आपके पास, रिंकल्ड एंड ग्रीन ऑप्शन आ जाएगा जो आपका आंसर है रिसेसिव कैरेक्टर्स होते हैं, तो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर फोर के लिए। Now the next question is method of asexual reproduction in Rhizopus. Rhizopus के अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का कौन सा मेथड काम करता है? डायरेक्टली आंसर है स्पोर फॉर्मेशन काम करता है। इसमें हम करते हैं इस तरीके से स्ट्रक्चर होती है, अपर पे ये स्पोरेंजियल लाइक स्ट्रक्चर, इसके अंदर स्पोर्स की फॉर्मेशन हो जाती है। तो आंसर क्या आएगा इसका, थर्ड ऑप्शन इसका आंसर आ जाएगा spore formation. Now the next question, an example of human made और आर्टिफिशियल इकोसिस्टम। दो टाइप से कैटेगरीज करते हैं, natural ecosystem, artificial ecosystem. Natural क्या है, जो नेचर में डायरेक्टली बनता है। तीन ऑप्शंस में देखिए, फॉरेस्ट, लेक और पॉन्ड्स, ये तीनों के तीनों कैसे है, नेचुरल इकोसिस्टम है। और क्वेश्चन में क्या पूछा था, आर्टिफिशियल, तो हमारा आंसर तो डायरेक्टली आ रहा है। हमारा आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे, क्रॉप फील्ड के लिए आ जाएगा क्योंकि ये एक आर्टिफिशियल इकोसिस्टम का एग्जाम्पल है। तो option number one is correct. Now our next question is Connective tissue that connects bone to the muscles. ऐसा कनेक्टिव टिश्यू बनाता है जो बोन को मसल से कनेक्ट करने का काम करता है। तो यहाँ पे कार्टिलेज, लिगामेंट, नर्व फाइबर्स या फिर टेंडन। डायरेक्टली आंसर है कि टेंडन होता है जो क्या करता है यहाँ पे बोन को मसल से कनेक्ट करने का काम करता है। तो आंसर क्या आएगा, fourth option. Now our next question is animal that belongs to phylum Annelida. आपको एग्जांपल्स अगर याद है तो उसके डायरेक्टली आंसर आप दे सकते थे। एनालिडा में कौन सा होता है, नेरिस, किसी इसका एग्जांपल आ जाएगा। फोर्थ ऑप्शन डायरेक्टली है नेरिस। एनसीईआरटी में भी डायरेक्टली आंसर दे रखे है इसके अंदर से। Now next question, segmented body. Segmented नाम से पता चल रहा है सेगमेंट्स के अंदर जो बॉडी डिवाइड होगी, सेगमेंट्स के लिए होता है इस तरीके से ही बीच में फॉर्मेशन हो जाएगी सेगमेंट्स की। Segmented body, open circulatory system. Open circulatory system का मतलब क्या होता है, जिसमें ब्लड डायरेक्टली सर्कुलेट करता है विदाउट ब्लड वेसल्स के। Are characteristic features of which phylum, कौन सी फाइलम के लिए ऐसे कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगा, डायरेक्टली आंसर के लिए आ रहा है आपका। आर्थ्रोपोडा ऐसे होते हैं जिसके अंदर क्या हो जाता है, सेगमेंटेड बॉडी भी मिलती है, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम भी मिलता है। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हमारे यहाँ पे आंसर आएगा। Now next question, example of bacterial disease. Bacteria से होने वाली डिजीज के लिए डायरेक्टली है इसके अंदर से एक ही डिजीज होती है, वो कौन सी डिजीज हो जाएगी, ट्यूबरक्लोसिस डिजीज के लिए, टीबी डिजीज के लिए आएगा। आंसर आएगा ऑप्शन नंबर थर्ड के लिए आ जाएगा। Now the next question is the local breeds of cow. Cow की लोकल ब्रीड्स बतानी है, show excellent resistance to disease. Disease से जो रेजिस्टेंस करने के एक्सीलेंस के साथ में प्रेजेंट है उसके अंदर से हम करते हैं तो यहाँ पे रेड सिंधी एंड साहिवाल, ये दोनों ऐसी ब्रीड्स हो गई जो क्या करती है, रेजिस्टेंस में भी एक्सीलेंस है और लोकल ब्रीड्स भी है। आंसर आएगा हमारा यहाँ पे सेकंड ऑप्शन हमारा आंसर आ जाएगा। Now the next question, compound formed by breakdown of pyruvate. Pyruvate का तो ब्रेकडाउन हो रहा है, हम यहाँ पे रेस्पिरेशन में ये चीज पढ़ के चलते हैं, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है, पायरुवेट बनता है। पायरुवेट का ब्रेकडाउन हो रहा है मसल्स के अंदर, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन के अंदर, तो किसकी फॉर्मेशन हो जाती है, यहाँ पे फॉर्मेशन होती है लैक्टिक एसिड की, जिसकी वजह से मसल्स में क्रैम्प्स भी आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो आंसर आएगा सेकंड ऑप्शन हमारा यहाँ पे आंसर आ जाएगा। Now our next question is enzyme responsible for digestion of protein. Protein के डाइजेशन में कौन सा एंजाइम यहाँ पे काम करता है? देखिए लाइपेज लिपिड्स के साथ पढ़ते हैं, bile juice emulsification of fats के साथ में काम करेगा, सलाइवरी अमाइलेज कार्बोहाइड्रेट्स पे काम करता है। हमने बताना है प्रोटीन्स पे, तो प्रोटीन्स पे कौन काम करेगा, यहाँ पे ट्रिप्सिन काम करेगा। आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर वन के लिए आ जाएगा। Now the next question, genotype ratio in F two generation of a monohybrid cross. Single character को लेके क्रॉस बता रखा है यहाँ पे, और जब हम इसके लिए पढ़ते हैं तो कैसे हो जाता है, दोनों कैपिटल टी, इसके बाद रेशो के लिए capital T small T, then ratio small T small T form आ जाएगी। तो इसमें से कैसे रेशो आया था इसका, one ratio two ratio one. ये तो जीनोटाइप के लिए है क्योंकि इसने जीनोटाइपिक रेशो पूछा था तो हमने जीनोटाइप के बेस बता दिया। तो हमारा आंसर यहाँ से कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा। Now The next question is element essential for the synthesis of thyroxine. Thyrox, thyroxine एक हार्मोन का नाम है जो कौन से ग्लैंड से बनता है? थायराइड ग्लैंड से बनता है। उसकी फॉर्मेशन के लिए असेंशियल क्या रहता है? आयोडीन। हम एक एग्जांपल में भी पढ़ते हैं आयोडीनाइज्ड सॉल्ट को यूज करना है, वो इसीलिए बता के चलता है क्योंकि थायरोक्सिन हार्मोन के अमाउंट के और प्रॉपर अमाउंट के अंदर फॉर्मेशन हो। तो आंसर आ जाएगा थर्ड ऑप्शन हमारे यहाँ पे आंसर आ गया। Now the last question is example of the biotic component of an environment. Biotic component बताना है आपने, लिविंग कंपोनेंट कौन सा हो जाएगा। इसमें देखिए टेम्परेचर, विंड और रेनफॉल, ये तीनों की तीनों जो हमने एग्जाम्पल दे रखे हैं, ये एग्जाम्पल्स किसके यहाँ पे प्रेजेंट है? ए बायोटिक कंपोनेंट्स के एग्जाम्पल्स हैं। और क्वेश्चन में पूछा है बायोटिक, तो आंसर आपका क्या आ जाएगा यहाँ पे? ऑर्गेनिजम्स एग्जाम्पल आ जाएगा। Thank you so much.
Namaste, myself Kuldeep Rathod, Team CLC Mathematics. We are going to discuss the STSC 2023 mathematics part. So first question is the value of 2 power 2 by 3 and multiplied by 2 power 1 by 3. So यहाँ पे ये हो जाएगा कि 2 power 2 by 3 plus 1 by 3. So that is 2 power 3 by 3 or 1. So answer is 2. So next question is second question, if x plus y plus z equals to 0, then x cube plus y cube plus z cube is equals to 3xyz. This is the standard result. The option is fourth option. Next question is question number 3. If the surface area of a solid sphere, surface area of solid sphere is 4 pi r square, that is equals to 154. So 4 into 22 by 7 into r square is equals to 154. If we cut by 2 11, so it is 1 4 and by 2 7. So r square is equals to 49 upon 4. So r is equals to 7 by 2, then diameter is 14 centimeter. So second, fourth option is correct for question number 3. So next question is question number 4. In the given figure above, AB parallel to CDE and BAC, this angle is 35 and this angle is 45. So this, this angle is also equals to 35. If we know, we know that all the angles, sum of all the angles of a triangle is equals to 180. So this is 53 plus 35 is equals to 88. So this is 92. So answer is 92. Second option. Next question is question number 75. In a cricket match, a batsman hits boundaries on 6 out of 30 ball players. So probability of hitting the boundary is 6 upon 30, that is 1 by 4. He is asking that he does not hit the boundary. So not hitting the boundary, that is 1 minus hitting the boundary, that is 4 by 5. So option number 3 is correct.
Next question is question number 76. If the solution of the equation, solution of this equation is x equals to 3 and y equals to 4. So put x equal to 3 and y equal to 4. So 3 into 4 is equals to 3 into 4 and this is k into 3 plus 7. So 12 minus 7, that is 5. So 3k is equals to 5. So k equals to 5 by 3. Option number first. Next question is 77. Two circle of radius 5 centimeter, 3 centimeter, oh, intersecting at 2 points. Radius of this circle is 5 and radius of this circle is 3 and distance between them is 4. If side of three triangles, if we put perpendicular on this, let's say this is y and this is x, so it is 4 minus x. In this triangle, if we use Pythagoras theorem, that is y square plus 4 minus x whole square is equals to 25, and also in this triangle, smaller triangle, by using Pythagoras theorem, y square plus x square is equals to 9. Subtract from 1 to 2, 1 and 2. So that is y square y square cancel, and 4 minus x square minus x square is equals to 25 minus 9, that is 16. It gives us 4 into 4 minus 2x is equals to 16. A square minus b square equals to a plus b or a minus b. So 4 4 4 minus 2x is equals to 4. So we get x equals to 0. If x equals to 0, then from this equation x equal to 0, y square equal to 9, so y equal to 3. So length of common chord, length of common chord is 2y, that is 2 into 3, that is 6. Next question is question number 78. If the difference between the circumference of a circle and its radius, circumference is 2 pi r and the radius is r, is equals to 74. Now 2 into 22 by 7 minus 1, r is taken out as a common, 74. 2 into 22, that is 44, 44 minus 7, 37. So 37 upon 7 into r is equals to 74. It cuts 2 times, so r is equals to 14. So diameter of the circle, diameter is 28 centimeter.
Next question is question number 79. If one zero of the polynomial, polynomial fx is reciprocal to other, if one zero is alpha then other is 1 by alpha, so product of this is equals to 1. So alpha into 1 by alpha equals to 1. The product of 0 is equals to c by a, here c is k and a is 5, it is equals to 1, so k is equals to 5. Option number third is correct. Next question is question number 80. If quadratic equation kx into x minus 2 plus 6 equals to 0 has real and equal roots. For real and equal roots we have to put d equals to 0. First we have to simplify this equation, that is kx square minus 2kx plus 6 equals to 0. From here d is minus b square, b square that is minus 2k square minus 4 into k into 6 equals to 0. 4k square minus 4 into 6, 24k is equals to 0. From here we get k equals to 0 and 6. Here k equal to 0 is not possible. If we put k equals to 0 then 6 equals to 0. So k equals to 0 is not possible. So only answer is k equals to 6. Now question number next is 81. 81. The sum of first 40 multiple of 6. So multiple of 6 are 6, 12, 18 and so on up to 40 terms. It becomes an AP with common first term is a 6 and common difference d equals to 6 and n equals to 40 terms. So formula is n by 2 into 2a plus n minus 1 into में d for sum of n terms in an AP. Here n equal to 40, so sum of 40 terms is equals to 40 upon 2 into 2 into 6 plus n minus 1, yani 40 minus 1 into d, that is 6. From here we get the answer 4920. Next question is question number 82. 82. These are the vertices of the parallelogram taken in the order. We can see that parallelogram is like this: 1 2 4 3, x 6 and 3 5. If we get midpoint, because midpoint of diagonal intersect, uh, di, diagonal intersect at midpoint, this length is equals to this length and this is equals to this length. From here midpoint is x plus 1 upon 2 comma 6 plus 2 upon 2, and from this here this side 4 plus 3 upon 2 and 3 plus 5 upon 2. Y coordinate is same, this equals to 4, and also from here it is equals to 4. So we have to equate the x coordinate, 2 by 2 cancel, so x plus 1 is equals to 4 plus 3. So here x is equals to 6, x, x is equals to 6 in the fourth option.
Now next question is 83. The difference between two numbers is 26 and one number is 3 times. So let's say one number is x and the other number is 3x. So difference between numbers 3x minus x is equals to 26. So 2x is equals to 26. So x is equals to 13. So numbers are 13 and 3 into 13, that is 13 and 39. Question number 84. In this we can see that tan a plus b equals to root 3, that is a plus b is equals to 60 degree and a minus b equals to tan a minus b equals to 1 by root 3. So a minus b equals to 30, sorry 30 degree. From here we can get a equals to 45 and b equals to 15 degree. So option 3 is correct option. Now next question is the shadow of a tower standing on a plane ground, that is the tower standing on the plane ground. So it becomes 40 meter longer when the angle of elevation of the sun decreases, sun decreases 60 degree. Here angle of elevation is 60 degree, from here it decreases as 30 degree. So change, change is increase, increase is 40. This length is equals to 40. Let's say this is x and this is y. In this right angle triangle, first right angle triangle, y upon x perpendicular upon base, that is tan 60, it is equals to root 3. And this break, bigger triangle, in this bigger triangle y upon x plus 40 is equals to 1 by root 3. Tan 30 degree equals to 1 by root 3. From here if we put y equals to root 3x, here root 3x upon x plus 40 is equals to 1 by root 3. So root 3 into y cross multiplying root 3 root 3 3x is equals to x plus 40. So x is equals to 20. If x is 20, then y equals to 2 root 3, 20 root 3, that is in option number 3. Now question number next, that is 86. The length of minute hand of a clock, that is the clock and this is the minute hand. Uh, in 5 minute it makes 30 degree angle, that is 1 2 3, so it is 5 minute and angle is 30 degree. So this is the part, part of circle. So area, area of this part is pi r square upon 360 degree into में theta. Here theta is 30 degree, pi is 22 by 7 into r square, r is 14 square, so 14 into 14 upon 360 into 30 degree. 30 से ये कैंसिल, 1 2 12 और 12 से 3 और ये 7 और 7, 7 to 7 cancel, 22 into 7 that is 154 और डिनोमिनेटर में है 3, तो 154 upon 3 centimeter square. Option number second is correct. Now question number 87, a solid is formed by joining the adjacent faces of two cubes, each of which has volume. So volume of cube is a cube 64, so a is equals to 8. Ah, sorry, 8. A equals to 8. If we join two cubes, then length of the cuboid is double. So length is equals to 2a, so it is 16, and breadth and height are same. So surface area, total surface area of the cuboid, total surface 2 into LB plus BH plus H into L. So it is 2 into 16 into 8 plus 8 into 8 plus 6, 8 into 16, that is equals to 160 centimeter square. Now question number 87, if the ratio of the mean and the median, mean and the median is in of certain data is 4 ratio 5. So let's say mean is 4x and median is 5x. We know that mean plus, sorry, me, mod plus 2 mean is equals to 3 median. Put the values of mean and median. Mean is 4x, so 4 into 2 that is 8x equals to 3 into 5 that is 15x plus mod. So mod is equals to 7x. Now mod ratio mean, the mod is 7x and mean is 4x. So ratio is 7 ratio 4, option number 4. Now next question is question number 89. The probability of getting at least one head, one head when two unbiased coins are tossed together. When we toss two coins, that is we get HH, HT, TH and TT. These are the four sample space element. So if we is asking for probability of at least one head, so at least one head is in this, then these three elements. So probability is 3 upon 4. 3 are the favorable cases and 4 are the total cases. Now question number 90, if the angle between the tangent P and PB drawn from a point, from a point that is P point and the tangent are PA and PB, that is A and B. This is the center. If we measure center as O, Now match this also. 80 degree is the total angle, so it is the 40 degree, and this is the 90 degree angle, so this angle POA, POA is 50 degree angle. So option number first is correct. This is the solution of mathematics section of STSC 2023 class 10. Thank you very much.
Question first is number of significant figures. Number of significant figures are, here is 5, this one is 3 and this one is 2. The right option will be fourth, 5, 3, 2. Next question is, if the velocity of a particle v is given as a plus bt, it means the velocity has the dimension A will also have the dimensions of velocity and bt will also have the dimension of velocity. Then A is equal to, that will be L1 t minus 1 and bt, B will be L1 t minus 2. This is the right answer. Second question. Next question is, X and Y move in the same direction with 6 kilometer per hour and 4 kilometer per hour respectively. How far will Y will be from there after 3 seconds? Then X will move with velocity 6 for 3 hours, that is 18 kilometer, and the Y will move 4 kilometer per hour for 3 seconds, 12 kilometer. The difference is 6 kilometer. This one will be the right answer. Next question is, the horizontal range of a projectile is 4 by root 3 times of its maximum height. This is R by H is equal to 4 cot theta. Relation between range and this is given horizontal range R, R is equal to 4 by root 3 times of maximum height. Then R by H is given 4 by root 3. R by H is 4 by root 3 is equal to 4 cot theta. 4 cancel हो जाएगा. Cot theta is equal to 1 by root 3. This means the theta will be 60 degree. The right answer is second one. Next question is, if vertical forces of a magnitude, vertical forces हैं perpendicular हैं एक दूसरे के, magnitude of 4 Newton and 3 Newton be applied on a body of mass 2 kg, then the resultant force perpendicular forces 4 Newton and 3 Newton will be 5 Newton 90 degree पर, and then the acceleration will be force upon mass. Force will be 4 and 3 Newton, uh, means 5 Newton by mass is 2 kg. The right answer will be 2.5 meter meter per second square. The right answer is fourth one. Next option, if two bodies of 2 kg and 8 kg have the same kinetic energy, then the ratio of their momentum momentum will be kinetic energy kinetic energy and momentum में relation होता है p square by 2m. ये कह रहा है kinetic energy 1 is equal to kinetic energy 2, that is p1 square upon p2 square is equal to root of m1 by m2. Root here is due to the square and p1 by p2 will be m1 and m2, 2 by 4, 2 by 8 and root will be 1 by 4 under root, this will be 1 by 2 and 1 by 2 will be the right answer. Next question is, the position of two particles of masses 20 kg and 40 kg. Position given है, then the center of mass will be, center of mass के लिए R center of mass के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है m1 r1 plus m2 r2 by m1 plus m2. Here is the 20, m1 20 kg है into r1 is I cap plus j cap plus k cap and plus m2 is 40 kg and minus I cap minus j cap minus k cap upon 20 plus 40. By this calculation we will get minus I plus j plus k by 3. Next question is, the mass and radius of a planet are twice of that of Earth. If the gravitational acceleration on the surface of Earth is g, then the gravitational acceleration on the surface of planet will be g of planet is equal to G M P by G R square, R of planet square. G mass is twice of Earth and radius is also twice of Earth, 2r of Earth का square हो जाएगा. This will be 1 by 2 G M E by R E square. This is the acceleration of gravity due to for Earth. This will be G by 2 and the right answer will be 4. Next option is, if the radii of two drops A and B are in the ratio of 1 ratio 2, then the terminal velocity will be, terminal velocity Vt is proportional to R square. So V1 by V2 is equal to R1 by R2 के लिए square हो जाएगा. This will be 1 by 2 का square हो जाएगा and the answer will be 1 by 4 and the right answer is first.
According to Wien's displacement law, lambda radiation से रिलेटेड है, lambda by 1 upon T, lambda m minimum will be equal to B by T and T अगर इसमें से हम देखना चाहें then lambda m is proportional to T की power first. The right answer will be fourth. And the next question is a Carnot engine works between temperature. Efficiency पूछिए, n is equal to 1 minus T2 by T1. 1 minus T2 is, we have to convert it into Kelvin, that will be 127 plus 273, that is 400, and 227 will be 500 Kelvin. Then the option will be 1 minus, it means we have to calculate 1 minus 400 by 500, then 100 by 500, and this will be 0.2, and in percentage this will be 20%, and the right answer will be third. Next question is gamma is fixed value and this is 1.4 for the, uh, diatomic gases. The equation of simple harmonic motion, this is the equation d square x by dt square plus omega square x is equal to 0. Here omega square is written as capital M, then omega square is equal to capital M, omega will be root m, omega is equal to 2 pi by t is equal to root m, and the time period will be 2 pi by root m, and the answer will be first. The displacement of a wave traveling along a string, this is the equation of wave, here is kx. This means k is equal to 31.4, k is equal to 2 pi by lambda is equal to 31 by 4, 31.4, and lambda this is 10 pi, pi से pi cancel हो जाएगा, lambda is equal to 2 by 10, this means 0.2 meter. This is the right answer. Next question is, if an electric dipole is placed in non-uniform, non-uniform है तो force जो लगेंगे QE1, QE2, the net force will not be 0, तो वो force भी लगेगा, और अगर हमने इस तरह रख दिया then the dipole will also gain the torque. So both forces and torque will be applied. Next question, due to electric potential at a potential distance, potential, uh, due to point charge यहाँ पर पूछा गया है, V is equal to KQ by R, K is equal to 9 into 10 to power 9, Q is 3 into 10 to power minus 9 coulomb.
Upon distance is 9 into 10 to power minus 5, 9 से 9 कैंसिल हो जाएगा, plus 9 minus 9 cancel हो जाएगा, 3 into 10 to power plus 5 volt. Next question, the right answer is the second one. In the Wheatstone bridge, Wheatstone bridge जब बैलेंस होता है तो ये रेशियो क्या रहता है, सेम रहता है। The ratio 5 ratio 20 means 1 ratio 4 and the ratio same will be 4 if 40, if S is 40 ohm. The right answer will be third. Next question है, charge Q is in the direction of magnetic field, B enters. यहाँ मैग्नेटिक फोर्स का आपके पास फॉर्मूला होता है F is equal to Q is equal to Q V B sin theta. This means here is the entering, the charge is moving in the direction of magnetic field, so the theta will be 0 and sin 0 will be 0. The there is no force on the magnetic force will be 0 on the charge. Next question is the SI unit of magnetic intensity. I magnetic intensity पूछा गया है, M upon V. M is dipole moment, that will be ampere into meter square, volume is meter cube, unit will be ampere per meter, and this will be the second option. Next option is a peak value of alternating current I naught. Current के लिए average value for one cycle plus minus net कितना रहता है, 0 आता है। This will be the right answer, 0. Next question is communication frequency band is the fax value for 88 to 108 megahertz. Next question is the focal length of objective and eyepiece telescope. Telescope के लिए magnification होता है FO upon FE. This is the ratio of FO and FE. FO is given as 136 and FE is 8. The answer will be 17 and the right option is fourth. Next option is in the phenomena of refraction of light, if sin I is equal to x, mu is a constant and that is equal to sin I upon sin R, and V1 by V2, that is given C by V medium, and here we use these two, and the sin I is written as x and this is written as y is equal, equal to C by V medium, and relation will be y is equal to y is equal to xv, y is equal to xv by c. This is the right answer. The curve between stopping potential and frequency is shown for different, different metals. Here is the here is the frequency nu. For initial stopping potential, these are the threshold frequency and here the maximum is for metal D. This is the right answer. Next option, the value of scattering angle of alpha particle for alpha particle में जब न्यूक्लियस पे अटैक करते हैं अल्फा के लिए तो यहाँ से ही वापस आता है। This is the, uh, impact parameter is the distance from the center and here the impact parameter is minimum, it means this will be 0, this distance will be 0. Then alpha particle will move and retraces its path. It means the angle of scattering will be 180 degree. Next, next question. The value of angular momentum of electron in hydrogen atom L is equal to h upon pi. The here L is N H upon 2 pi and here is given h upon pi. It means value of n, n is equal to 2. Next question is, if the mass number of two nuclei A and B are in the ratio 1 ratio 2, then the radius of nuclei, radius of nuclei is proportional to atomic number की power होता है 1 by 3 cube root, proportional to cube root of atomic mass. R, the ratio R1 by R2, that will be A1 by A2 के लिए आ जाएगा cube root. A1 by A2 1 by 8 का cube root है। This is the option. Cube root आप करेंगे तो the answer will be 1 by 2 and the answer is 1. Next question, the correct relationship between the number of free electrons. जो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर होते हैं उसमें जितने होल्स वहां से क्रिएट होते हैं जब इलेक्ट्रॉन बॉन्ड टूटते हैं तो जितने इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे उतने ही क्या बन जाएंगे holes. The option will be third. Next question is, in the half wave rectifier the frequency, half wave में फ्रीक्वेंसी क्या रहती है, सेम रहती है, और फुल वेव में क्या हो जाती है, डबल हो जाती है। Frequency will be 50 hertz, that is equal to the input signal. Next option, next question, the self conductance of a coil is 5, L is given 5 milli henry and phi is equal to L I, I will be phi upon I, phi upon L. Phi is given as 30 and L is given as 5 milli, milli 10 to power minus 3, ये हो जाएगा 6, 6 into 10 to power 3, that will be the current in ampere. That is the option second. This is all for the solution. Thank you so much.
Hello everyone, आज हम ट्वेल्थ का STSE पेपर केमिस्ट्री वाला पोर्शन हम सॉल्व करेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर Question number 31 is significant figure in 0.00502 R. इसमें सिर्फ हमको ये चेक करना है इसमें सिग्निफिकेंट फिगर्स कितनी है, तो क्लियरली है कि जो भी नॉन जीरो नंबर होते हैं उससे पहले वाले जो नंबर है ये अपन काउंट नहीं करते सिग्निफिकेंट नंबर के लिए। तो नॉन जीरो के बाद में जो जीरो है वो है present 3, then the significant is also 3। Question number 32, name of scientist to give law of multiple proportional direct learning का क्वेश्चन है, Joseph Proust, basic question. IUPAC symbol of element with atomic number 121 will be 121. According to IUPAC system, 1, 2 and 1. 1 को बोला जाता है अन, 2 के लिए यूज़ करेंगे अपन बाई, एंड 1 के लिए वापस यूज़ करेंगे हम अन, और IUPAC के अकॉर्डिंग लास्ट में लगाते हैं EM। यदि हमसे इस एलिमेंट का नेम पूछता तो नेम बनता अन बाई अन्नियम, और सिंबल पूछा है अपन से तो अन का बनेगा यू, इसका बी एंड यू, तो यू बी यू जो कि थर्ड ऑप्शन में गिवन है। The question is next, the geometry of molecule PCl5 in gaseous state. PCl5 की ज्योमेट्री पूछी है, ज्योमेट्री पूछा है अपन से PCl5 का, तो इसमें क्या करेंगे देखिए, सबसे पहले अपन ने इसमें हाइब्रिडेशन फाइंड किया, सिग्मा बॉन्ड इसमें 5 प्रेजेंट है, लॉन पेयर इसमें अपन कैलकुलेट करते हैं, तो फास्फोरस के टोटल आउटर मोस्ट सेल के इलेक्ट्रॉन है 5 और एक भी इलेक्ट्रॉन इसके अंदर, वेट, हाँ, फास्फोरस के आउटर मोस्ट में इलेक्ट्रॉन होते हैं 5, 5 के 5 इसने बॉन्ड बना रखे हैं, मीन लॉन पेयर हो गए इसके 0, और टोटल यदि हम चेक करें तो इसका हाइब्रिडेशन बनेगा S P three D. S P three hybridization के अंदर इसकी ज्योमेट्री जो बनेगी, phosphorus C L C L C L, it is trigonal, one Cl in vertical position, second Cl also present in vertical position, and the total this geometry is known as trigonal bipyramidal. That is trigonal, it is pyramidal. So trigonal bipyramidal, option number second. Next question है the conjugate base of HCl is. HCl का conjugate base सबसे पूछ रहा है, तो conjugate base का मीन कि compound that act as an acid. अब मान लो ये एसिड की तरह एक्ट कर रहा है, तो एसिड वो होंगी जो H plus ion डोनेट करेंगे। H plus ion यदि ये डोनेट करेगा तो उसमें बनेगा Cl माइनस, यानी कि ये जो होगा ये होगा इसका कॉन्जुगेट बेस। क्वेश्चन में पूछा है HCl का कॉन्जुगेट बेस क्या होगा, तो वो Cl माइनस होगा, फर्स्ट ऑप्शन में गिवन है, easy question. Question number 37, the entropy of any pure crystalline substance substances approaches zero as the temperature approaches absolute zero, this is called. Question में सिर्फ ये पूछना चाह रहा है कि वो शुद्ध क्रिस्टलीय पदार्थ का ताप जैसे जैसे परम शून्य की ओर बढ़ता है एंट्रोपी भी जीरो की ओर इंक्रीज होती है, ऐसे कौन सा ये नियम है? तो ये सिंपल सा बेटा थर्ड लॉ का नियम है, थर्ड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स बोलते हैं इस स्टेटमेंट को। आसान क्वेश्चन, लर्निंग का क्वेश्चन था। अगेन आसान question, the component of water gas are. Water gas पूछा है, वाटर गैस बनती कब है? पहली बात तो कि जब हम रेड हॉट कोक पे, रेड हॉट कार्बन इस पे जब हम स्टीम या वाटर पास करते हैं तो वाटर के पास करने से यहाँ पे बनेगा कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस का मिक्सचर। ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस का जो मिक्सचर है इसी को कहा जाता है वाटर गैस। इसको कई जगह सिंथेसिस गैस या फिर इसको सिन गैस के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो आंसर बनेगा इसका C O N H two syn gas. Again the chemical nature of water, water की केमिकल नेचर पूछी है, ऑप्शन के बने ओनली एसिडिक, ओनली बेसिक, एम्फोटेरिक या फिर नन ऑफ द अबव। तो देखो वाटर के नेचर अकॉर्डिंग टू यदि हम ब्रॉन्स्टेड एंड लॉरी की बात करते हैं तो ब्रॉन्स्टेड लॉरी के अकॉर्डिंग जो वाटर है ये प्रोटॉन डोनेट करके और एसिड की तरह एक्ट कर सकता है। सेम ऐसे ही ये, अ, एच प्लस आयन गेन करके और बेस की तरह भी एक्ट कर सकता है। इसका मतलब यहाँ पे वाटर एसिड और बेस दोनों की तरह एक्ट कर रहा है, और ऐसे कंपाउंड जो एसिड और बेस दोनों की तरह एक्ट करते हैं उनको अपन एम्फोटेरिक बोलते हैं। इसका सही आंसर आएगा third option amphoteric. Hardest element of group one, पहले ग्रुप का सबसे ज़्यादा कठोरतम एलिमेंट पूछा है, हार्डेस्ट एलिमेंट। अब देखिए यदि हम बात करें फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट की तो फर्स्ट ग्रुप में आते हैं आपके lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium. और हमको पता है कि हम टॉप टू बॉटम यदि मूव करते हैं तो उनका साइज इंक्रीज होता है। साइज इंक्रीज होने का मतलब इनकी न्यूक्लियस से डिस्टेंस भी इंक्रीज होती है। तो सबसे क्लोज जो न्यूक्लियस के होगा वो लिथियम होगा, और सबसे क्लोज होने का मतलब इनके बीच में लगने वाला अट्रैक्शन फोर्स वो मैक्सिमम होगा। और यदि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन मैक्सिमम है इसका मतलब उसमें लगने वाला जो, अ, जो मटेरियल है वो हार्डेस्ट मटेरियल होगा, यानी कि इसका आंसर बनेगा lithium. Next one is which one is neutral oxide. अब ये लर्निंग का क्वेश्चन है, यदि याद होगा तो कर पाएंगे कि टिन ऑक्साइड, लेड ऑक्साइड और जर्मेनियम ऑक्साइड तीनों के तीनों एम्फोटेरिक ऑक्साइड के एग्जाम्पल हैं। और जो बच गया अपना कार्बन मोनोऑक्साइड ये एक न्यूट्रल ऑक्साइड की तरह बिहेव करता है। क्वेश्चन है हेट्रोसाइक्लिक एरोमेटिक कंपाउंड इज, हेट्रोसाइक्लिक भी पूछा है और एरोमेटिक भी पूछा है। यदि हम बात करें यहाँ पे बेंजीन की, दिस वन बेंजीन, होमोसाइक्लिक और एरोमेटिक कंपाउंड, ट्रोपोन फोर फाइव सिक्स सेवन, सेवन कार्बन की चेन है, तीन इसमें डबल बॉन्ड लगे हुए हैं, ये नहीं है ये वाला बॉन्ड, एक ये वाला बॉन्ड, इसके अलावा एक डबल बॉन्ड ऑक्सीजन लगी हुई है। ये कंपाउंड एरोमेटिक तो है लेकिन ये वाला कंपाउंड आपके, अ, हेट्रोसाइक्लिक नहीं है, क्योंकि यहाँ पे सारे के सारे चेन के अंदर, रिंग के अंदर सारे के सारे कार्बन ही प्रेजेंट है, और कार्बन यदि प्रेजेंट है तो ये होमोसाइक्लिक है पर एरोमेटिक है, तो ये ऑप्शन नहीं बनेगा। बेंजीन होमोसाइक्लिक है इसलिए नहीं बनेगा। पिरिडीन, पिरिडीन होता है सी फाइव एच फाइव एन, यानी कि यहाँ पे रिंग के अंदर नाइट्रोजन प्रेजेंट है। उसके अलावा ये कंपाउंड आपके एरोमेटिक कंपाउंड की कैटेगरी में भी आता है। अब एरोमेटिक कंपाउंड भी है और इसके अलावा ये हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड भी है, तो ये इसका सही आंसर बनेगा। नेप्थलीन, नेप्थलीन भी एक होमोसाइक्लिक कंपाउंड है, इसमें भी सारे के सारे कार्बन प्रेजेंट हैं, तो ये भी इसका आंसर नहीं है, तो इसका आंसर बनेगा केवल और केवल पिरीडीन। अगला क्वेश्चन है आईयूपीएसी नेम ऑफ आइसोपेंटेन। अब आइसोपेंटेन, देखो आइसो का मीनिंग होता है the branch present on second carbon atom. Pentane बोला मतलब टोटल 5 कार्बन होने चाहिए, तो 1 2 3 4। आइसो यूज किया है मतलब सेकंड कार्बन पे एक ब्रांच लगा दी अपन ने, दैट इज कॉल्ड आइसोपेंटेन। हमें इस कंपाउंड का आईयूपीएसी में नेमिंग पूछी है, तो सबसे पहले अपन ने इसकी बैलेंसी कंप्लीट करी हाइड्रोजन ऐड करके। जब बैलेंसिंग करेंगे तो नंबरिंग भी हम कर सकते हैं क्योंकि 4 कार्बन की चेन बनी हुई है, सेकंड पे मिथाइल प्रेजेंट है, 4 कार्बन को ब्यूटेन बोलेंगे तो कंपाउंड बनेगा 2 मिथाइल ब्यूटेन, जो कि हमारे पास फर्स्ट ऑप्शन के अंदर प्रेजेंट है। अगला क्वेश्चन है डायरेक्ट लर्निंग का कि layer of atmosphere extending up to the height of 10 kilometre from sea level. Direct learning का क्वेश्चन है, याद होगा तो आप कर पाएंगे। ट्रोपोस्फेयर जो कि 10 किलोमीटर की हाइट तक, जो सी लेवल से 10 किलोमीटर की हाइट तक हम मेजर करते हैं, उसको हम ट्रोपोस्फेयर या फिर क्षोभ मंडल के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है the partial pressure of the gas in vapour phase is proportional to the mole fraction of the gas. ये स्टेटमेंट दिया था हेनरी ने। हेनरी के अकॉर्डिंग ये स्टेटमेंट है जिसके अपन ये कहते हैं कि पी है जो डायरेक्टली एक्स के प्रोपोर्शनल है, और जब ये प्रोपोर्शनल साइन रिमूव करेंगे तो एक कांस्टेंट लगाएंगे, जिसे हम हेनरी कांस्टेंट के नाम से भी जानते हैं। तो इसका आंसर आएगा Henry's law. Next, six into ten to the power minus three gram oxygen is present in one zero three zero gram sea water, then concentration in PPM will be. इसमें सिर्फ इतना चेक करना है हमको, पीपीएम में कंसंट्रेशन फाइंड करना है। पीपीएम में कंसंट्रेशन फाइंड करने के लिए फॉर्मूला होता है weight of solute, weight of solute upon weight of solution, और पीपीएम में यदि फाइंड करते हैं तो मल्टीप्लाई करते हैं टेन टू द पावर सिक्स से। क्वेश्चन में गिवन है weight of solute six into ten to the power minus three, total weight of solution given है वन जीरो थ्री जीरो, और टेन टू द पावर सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। इस पूरे को सॉल्व करने पर आंसर बनता है फाइव पॉइंट एट पीपीएम, और फाइव पॉइंट एट पीपीएम हमको गिवन है फर्स्ट ऑप्शन के अंदर, तो यही इसका आंसर होगा। Potential of standard hydrogen electrode zero, IUPAC के अकॉर्डिंग आईयूपीएसी ने इसको जीरो माना है तो इसका आंसर जीरो आएगा direct. Sum of power of the concentration of the reactant in the rate law expression, again easy question. ये कह रहा है कि किसी रेट लॉ एक्सप्रेशन के अंदर जो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन है उसकी पावर को, के पावर के टोटल को क्या बोलते हैं, तो ऑर्डर बोलते हैं। सिंपल क्वेश्चन, डेफिनेशन है direct. Unit of rate constant for a first order reaction, first order reaction के लिए रेट कांस्टेंट की यूनिट सेकंड इनवर्स होती है, direct question. Question next 52, coordination number of cobalt in C O E N whole thrice. देखो कोऑर्डिनेशन नंबर निकालने के लिए एक फॉर्मूला यूज करते हैं हम लोग, और फॉर्मूला है number of ligand और इनटू डेंटिसिटी। अब नंबर ऑफ लिगेंड तो यहाँ पे गिवन है थ्री और एथिलीन डाइअमीन एक बाइडेंटेड लिगेंड है, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर बनेगा सिक्स, जो कि हमको थर्ड ऑप्शन में गिवन है। Haemoglobin is a coordination compound of which metal? कौन सी मेटल का कंपाउंड है हीमोग्लोबिन? सबको पता है आयरन का कंपाउंड है, सिंपल क्वेश्चन। इथाइन के ऑक्सीडेशन से एथेनॉल बनाने के बाकर प्रक्रम, बेकर प्रोसेस में कौन सा कैटलिस्ट यूज होता है? तो P D C L two होता है, याद रखने का क्वेश्चन ये भी। अगला क्वेश्चन है बाइडेंटेड लिगेंड। देखो सी एल एक मोनोडेंटेड है, मोनोडेंटेड, सी टू ओ फोर का मतलब बाइडेंटेड लिगेंड है, बाइडेंटेड या डाइडेंटेड भी इसको बोल देते हैं। E D T A minus four बोला, ये हेक्साडेंटेड है। और अमोनिया एक मोनोडेंटेड लिगेंड है। अपन से बाइडेंटेड पूछा है तो बाइडेंटेड का एक ही ऑप्शन है, oxalate ion C two O four minus two ion. Formula of ethylidene chloride, ethylidene chloride जिसको हम आई यू पी ए सी में बोलते हैं one two dichloroethane, one two dichloroethane, ये इसका आई यू पी ए सी में नेम है। वन टू डाइक्लोरोएथेन देखो ये नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, लास्ट वाला भी नहीं हो सकता, क्या बनेगा ओनली थर्ड ऑप्शन। आईयूपीएसी में नेमिंग करेंगे इसकी वन टू डाइक्लोरोएथेन, जो कि किसका कॉमन, जिसका ये आईयूपीएसी नेम है एथिलीडीन क्लोराइड का। फ्रियॉन वन टू, फ्रियॉन ट्वेल्व का फॉर्मूला पूछा है। देखो फ्रियॉन का फॉर्मूला निकालने के लिए बेसिक एक फॉर्मूले का यूज करते हैं हम, जैसे कि माना अपन ने फ्रियॉन एक्स वाई जेड का फॉर्मूला निकालना है अपन को। यहाँ पे एक्स का मतलब होता है number of carbon atom minus one, इसको बोलते हैं हम लोग यहाँ पे वैल्यू किसकी, एक्स की। वाई होता है यहाँ पे number of hydrogen atom plus one, hydrogen plus one, और एक होता है यहाँ पे जेड की वैल्यू जिसको बोलते हैं नंबर ऑफ फ्लोरीन एटम। और जब आप इसको अप्लाई करेंगे तो अप्लाई करने के बाद में जो फॉर्मूला हमारा बन के आएगा, देखो कैसे, जैसे मान लो अपन को फ्रीऑन एक्स एक्स निकालना है, एक्स का मतलब कार्बन माइनस वन, यदि इसमें देखो एक कार्बन, एक कार्बन, एक कार्बन, एक कार्बन, तो यहाँ पे मिनिमम जैसे कि जो वैल्यू है वो कितनी आएगी, जीरो आएगी सबके लिए, बिल्कुल ठीक है। हाइड्रोजन प्लस वन, हाइड्रोजन इसमें है नहीं, वन, इसके लिए वन यानी कि जीरो वन। यहाँ पे हाइड्रोजन एक है तो एक प्लस एक हो गया जीरो और ये टू। इधर जो बनेगा वो बनेगा हाइड्रोजन इसमें भी नहीं है तो जीरो वन, इसमें हाइड्रोजन प्रेजेंट है दो यानी कि ये आ गया जीरो थ्री, तो ये ऑप्शन तो नहीं हो सकता, ये ऑप्शन नहीं हो सकता। अब बचे दो ऑप्शन। उसके बाद में जेड का मतलब है नंबर ऑफ फ्लोरीन एटम, इसमें फ्लोरीन एटम एक है तो ये फॉर्मूला हो गया जीरो वन वन का। ये वाला फॉर्मूले में देखो दो फ्लोरीन है तो ये फॉर्मूला अपना बनेगा फ्रीऑन ट्वेल्व का C F two C L two, वो वाला गलत हो ही गया था।
अगला क्वेश्चन है कौन सा कंपाउंड है जो रिसोर्सिनॉल है। अब रिसोर्सिनॉल ये डायरेक्ट याद रखना क्वेश्चन है, बेंजीन वन थ्री डाइऑल को बोलते हैं रिसोर्सिनॉल। कोई बहुत बढ़िया क्वेश्चन नहीं है, सिंपल है, याद रख, पता है आपको उसकी प्रॉपर्टीज, एनसीईआरटी क्वेश्चन है। रिसोर्सिनॉल के बारे में आपको सिर्फ इतना गिवन है कि इसके स्ट्रक्चर कैसी है, आईयूपीएसी में नेम क्या है, सब लर्निंग का क्वेश्चन है। 59 द फॉर्मूला ऑफ हिंसबर्ग रिएजेंट, ये भी एनसीईआरटी क्वेश्चन है। C six H five S O two C L, इसको हिंसबर्ग रिएजेंट के नाम से जानते हैं। आसान question again. Essential amino acid, इसमें आंसर आएगा लाइसिन। देखो एसेंशियल अमीनो एसिड टोटल 10, एक tryptophan, valine, methionine, alanine, lysine, leucine, इसके अलावा आइसोल्यूसिन, फिनाइल एलेनिन और टायरोसिन और इसके अलावा हिस्टिडीन। अपन से लाइसिन एक ऑप्शन में गिवन है तो लाइसिन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा।
Hello everyone, my name is Amit Kumar, Team Mathematics CLC Sikar, and I am going to handle the 12th mathematics portion. Okay, so very first question is, if A is this and B is this, then A minus B and B minus A will be respectively. A minus B means what? The element in A which is belonging to B also will be discarded. So A minus B means 6, 2, 4, 6, 8, and 4 and 8 is already in set B. So A minus B will be the remaining, uh, element, that is 2 and 6. In the same way, B minus A will be 4 and 8 will be discarded from the set A. So the remaining portion B minus A will be 1 comma 7. So the answer is question number first. Uh, answer is first option. Now the next question is, if A is 1 comma 2 and B is 3 comma 4, so number of element in set A is 1 2 3 4, means that is and A is 2 and B is 2. Then the number of relation defined from A to B. So in A cross B, the total number of element will be 2 cross 2, that is 4. So this is a simple formula, the total number of relation, that is 2 to the power mn, or you can say 2 to the power 4. So second option is right. Next, third, tan 13 pi. Tan 13 pi by 12 means it can be written as pi plus pi by 12. So 12 pi plus pi 13 pi. So tan pi plus theta in third quadrant, tan pi by 12. Pi by 12 is 180 upon 12, that is 15 degree. And tan 15 degree you can evaluate by 45 minus 30. So the answer will be fourth. In 64, the argument of complex number 1 plus I upon 1 minus I. So you just have to rationalize it, 1 plus I, 1 minus I.
1 plus I upon 1 plus I. So a plus b whole square, 1 square 1 plus I square plus 2 iota upon a square minus b square 1 minus I square. So I square will be minus 1, so minus 1 plus 1 cancel, and this is I square which is minus 1, so 1 minus minus plus 1, so it becomes 2i upon 2, that is I. So I can be written as z equal to 0 plus iota. So argument that is tan inverse y upon x. So this is 1 upon 0, that will be infinity. So tan inverse infinity will be equals to pi by 2. Next is the solution of the linear inequality. You just have to take 5x in left side, 4x minus 5x less than 7 minus 3. So this is minus x less than 7 minus 3 is 4. So multiply by minus sign, inequality will be reversed. So x minus 4, x is greater than minus 4. So minus 4 to infinity. Question number 65, the answer will be second. The number of permutation that can be formed using all the letter of the word Allahabad. You just have to count the letter of the word Allahabad. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So 9 factorial, and A is re repeating 4 times and L is repeating 2 times. After the evaluation, you will get 7560. That is 66. Answer is 4. <coughs> Okay. Next question. The coefficient of x to the power 6, y to the power q of x plus 2y whole to the power n. So just x plus 2y to the power 9. Now we can easily see that x to the power 6 will appear when the radix part will be 6, and this is 9, 2y to the power 9 minus 6, that is 3. Okay. So 9c6 x to the power 6 into 2 to the power q y cube. So now you have to solve 9c6 and 2 to the power 3. Okay, so result will be 672. If the mth term of an arithmetic progression is n and nth term is m, means mth term is n and nth term is m. So you just have to apply the formula a plus m minus 1 into d equal to n and a plus n minus 1 into d equal to n, and you have to solve this. You will get the first term a and the common difference. After that you can find the term that is TP, and you will get the answer that is third.
67. If the line this, this and this are concurrent, concurrent means the line which is passes through common point. So you just have to solve these two equations and find the value of x and y, and that x and y value have to substitute it in this equation, you will get the value of k, and the answer will be minus 2. <coughs> The equation of the hyperbola with foci 0 plus minus 3 and vertices. So hyperbola will appear like this, and this is 0 comma 3 and this is 0 minus 3, means AE can be considered as 3, and the basic formula, that is b square equal to a square into e square minus 1. You just have to evaluate it. After that you will get the hyperbola 100 y square minus 44 x square equal to 275. So 70 option number is second. <clears throat> 71. The equation of the set of point equidistant from the point this and this means, suppose this is the line and this is the two point 1 2 3 3 2 and minus 1, means this line is equidistant from both the points. So you just have to, uh, apply the distance formula, and after that x square y square means square term will be cancelled, and you will get the result x minus 2z equals to 0. The value of limit x approaches to 0, x plus 1. So after evaluation means when you put the value 0, it becomes 0 by 0. So you can apply L'Hopital rule. So just differentiate it, 5 x plus 1 whole to the power 4, 1 differentiation will be 0 and this is 1. Put the value x 0, so it becomes 5. So in question number 72, first option is right. Let R be the relation in the set n given by R A comma B, A equal to B minus 2 and B greater than 6. Choose the correct answer. So we have to check that A equals to B minus D. A relation is A comma B and we have to take the value B greater than 6. So second coordinate must be greater than 6. So you can see if this is 8 means B is 8. So after substituting the value 8, then A becomes 6. So second answer is right. 74. The principal value of this. So just you can think cot inverse 1 by root 3, that is on pi by 3, and when the minus 1 by 3, it will be 2 pi by 3.
If this and this, then the value of AB. You just have to multi multiply it row by column, row by column, you will get the result second. <clears throat> If the area of the triangle with vertices this is 35, apply the formula area, that is 1 by 2 x1 y2 minus y3 plus x2 y3 minus y1 plus x3 y1 minus y2. Okay, 35 to the 70, and you just have to put the value. After that, mod value equals to a constant. You have to break the mod with plus minus n, and you get the result 12 comma minus 2. <clears throat> Next question, if this, then the value of dy by dx. You just have to differentiate it. So 2 by 3 x to the power 2 by 3 minus 1 plus 2 by 3 y to the power 2 by 3 minus 1 into dy by dx, and the differentiation of constant will be 0. Just separate dy by dx, you will get the result second. 77, the correct option is second. <clears throat> 78. The rate of change of the area of circle with respect to its radius r at r equal to 6. So we have to apply the formula of area of circle, that is A equals to pi r square. So dA with respect to dr, that is pi, and this is 2r, and we have to check that rate of change when r becomes 6. So just value of 6, 2 and pi, that is r is equals to 6, so it becomes 6 to the 12 pi. So second answer is right. <clears throat> Okay. Now 79, the derivative of this with respect to x. You have to apply the chain rule, t cos in cos root x. First we have to differentiate with root x, and then root x have to be differentiated with respect to x. D cos theta by d theta, that is minus sin theta, and theta is root x, and d root x by dx 1 by 2 root x. So second answer is right. No, no, this is third option. In which of the following interval y equal to this increasing? Differentiate it, dy upon dx.
X square, differentiation of x square is 2x, multiply with e to the power minus x plus differentiation of this minus of e to the power minus x and multiply with this sign. So dy by dx must be greater than 0 for increasing function. So you have to locate it on number line and you will get the result <coughs> fourth option, that is 0 to 2. 81. Integration of 1 of sin square x cos square x. Just in place of 1 means in the numerator put the value sin square x plus cos square x sin square x cos square x. You just have to separate it. You will get sec square x plus cosec square x, and you are aware with the formula sec square x, integration of sec square x is tan x and cosec square x is minus cot x. So second option is right. Okay, integration of dx x square plus 2x plus 1, it can be written as x plus 1 whole square plus 1. So x square plus a square, 1 upon a tan inverse x by a. So tan inverse of x, that is x plus 1 by a, that is 1. Second option. 83, the area of the region bounded by the curve y square equal to 4x, y axis and the line this. Y square 4x will appears like this, y equal to 3, this y axis this. It means you have to integrate it with respect to y from 0 to 3 dy. Separate y, uh, separate x means y square upon 4. Okay, just integrate it and the value will be 9 upon 4. The number of arbitrary constant in the particular solution of a differential equation of third order, means in particular solution constant, constant is already evaluated, so the arbitrary constant will be 0. The general solution of the differential equation, just you can separate it, e to the power x 85 into e to the power, okay, so dy upon e to the power y, e to the power x dx, just integrate it, okay, and you will get the answer first.
The projection of the vector this on the vector this. So projection of A on B, you are already aware, A dot B by mod of B. Just apply this, you will get the result 60 upon root under 114. If theta is the angle between A and B and A dot B mod equals to mod of A cross B, then theta is equal to A dot B is AB cos theta, and this is also mod, and A cross B AB sin theta, and here the mod is also, it will be cancelled out. So tan theta equals to 1, so theta equals to pi by 4. So in 87 question answer number 2. 88. The angle between the pair of the lines. Apply the formula cos theta equal to a1 a2 b1 b2 c1 c2 upon root under a1 square plus b1 square plus c1 square root under a2 square b2 square c2 square. This is a1 b1 c1 a2 b2 c2. Okay, and you will get the answer theta equal to cos inverse 2 by 3. The maximum value of z equal to 4x plus y under the constraint this. Now when you will draw this x plus y less than equals to 50, it appears like this, 50 comma 0 and 0 comma 50, and the region is towards the origin. Again 3x plus y less than equal to 90, y 0, x is 30 and x is 0, y is 90. So this is the intersection point. Solve this equation, you will get 20 comma 30. Okay, and this coordinate is 30 comma 0. So after substituting the corner points value 4x plus y, it will give the maximum value at 30 comma 0. So 34 ja 120 plus 0, that is 120. So third answer is right. The probability of obtaining an even prime number on each die when a pair of dice is rolled. Pair of dice means दो dice has been rolled. So even prime number, only this is the case for even prime number. So total number of case which is favorable, that is 1, and after throwing two dice, the total number of case in sample space, that is 36. So 1 upon 36 is the right answer. Okay, thank you.
Hello student, मैं Manoj Kumar, team biology CLC Sikar से। जैसा कि आपको पता है कि आज एग्ज़ाम था STSC 2023 का। तो मैं आपके लिए लेके आया हूँ ट्वेल्थ बायोलॉजी का पेपर सॉल्यूशन, जिसमें 30 क्वेश्चन है बायोलॉजी के पूछे जाते हैं। तो चलिए चलते हैं। पहला क्वेश्चन है amphibian of the plant kingdom, पादप जगत के जल स्थलचर हैं, यानी जो जल में भी रहते हैं और स्थल पर भी रहते हैं, जो एक्वाटिक भी हैं और टेरेस्ट्रियल भी हैं। तो प्लांट किंगडम का एम्फीबियन किसको बोला जाता है? थेलोफाइटा को, ब्रायोफाइटा को, टेरिडोफाइटा को एंड जिम्नोस्पर्म को। ठीक है, तो amphibian of the plant kingdom है bryophyte. Okay, next question, tricarpellary syncarpous and trilocular ovary is the characteristic feature of which family? कौन सी फैमिली में ये tricarpellary, syncarpous and trilocular ovary present होती है? पहला ऑप्शन है ब्रेसिकेसी, सेकंड है मालवेसी, थर्ड है फेबेसी एंड फोर है लिलियसी। तो ये करेक्टर किसमें प्रेजेंट होते हैं? लिलियसी के अंदर प्रेजेंट होते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें 63 number, which tissue are usually dead and without protoplast, यानी कौन सा टिश्यू है जो डेड होता है और जिसमें प्रोटोप्लास्ट एब्सेंट होता है। फर्स्ट है पेरेन्काइमा, सेकंड है कोलेनकाइमा, थर्ड है स्क्लेरेन्काइमा एंड फोर्थ है एरेनकाइमा। तो कौन सा टिश्यू है वो मोस्टली इसके अंदर डेड होता है, उसमें आता है sclerenchyma. Okay, next question 64 number, in which stage of cell division gene exchange can be observed? Gene exchange है वो ऑब्जर्व किया जाता है सेल डिवीजन की कौन सी स्टेज? तो इसमें दिया हुआ है लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पेकाइटिन एंड डिप्लोटीन। ठीक है, तो जो सेल डिवीजन के अंदर जो जेनेटिक मटेरियल का एक्सचेंज होता है, जीन का एक्सचेंज होता है, वो किस स्टेज में होता है? Leptotene, zygotene, pachytene and diplotene, वो होता है पेकाइटिन स्टेज के अंदर। Okay, next question, the primary stable product of C three cycle is. C three cycle जो है प्लांट के अंदर, उनमें प्राइमरी स्टेबल प्रोडक्ट है वो कौन सा बनता है? फर्स्ट ऑप्शन है पायरुविक एसिड, फिर है ऑक्जेलो एसिटिक एसिड, थर्ड है मेलिक एसिड एंड फोर्थ है फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। तो यहाँ पे सी थ्री साइकिल में पूछा है प्राइमरी स्टेबल प्रोडक्ट कौन सा बनता है? फोर्थ ऑप्शन करेक्ट जाएगा, phosphoglyceric acid. Next question 66 number question है, which of the following is false fruit? False fruit, false fruit का एग्जांपल पूछा है कि इनमें से कौन सा आभासी फल है? Apple, tomato, groundnut and banana. तो यहाँ पे इसके अंदर आपको फोर ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें फॉल्स फ्रूट बोला है, तो फॉल्स फ्रूट कौन सा होता है? एप्पल जो है वो एक फॉल्स फ्रूट है। ठीक है, नेक्स्ट है 67 number question, cry one A B gene coded protein controls. Cry one A B gene द्वारा कूटबद्ध प्रोटीन नियंत्रित करता है, यानी आपको पूछा है cry one A B gene है उससे कोडेड प्रोटीन है, किसको कंट्रोल करता है? मेज ब्रोवर को, कॉटन बॉलवर्म को, बीटी कॉटन को एंड बीटी टोबैको को। तो ये जो क्राई फर्स्ट एबी जीन है ये किस जो प्रोटीन है किसको कंट्रोल करता है? मेज बोरर को क्या करता है? कंट्रोल करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इसके अंदर अपन देखते हैं 68 नंबर क्वेश्चन है, ये है the structure of asexual reproduction, asexual reproduction in Penicillium are. जो पेनिसिलियम है इसके अंदर जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है तो किस स्ट्रक्चर के थ्रू होता है? जूस्पोर, कोनिडिया, बर्ड्स और जेम्यूल। तो किसके थ्रू होता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा कोनिडिया के थ्रू होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इसके अंदर है 69 number, what is called an interaction confers benefit on both interacting species. वह पारस्परिक क्रिया जिसमें परस्पर क्रिया करने वाले दोनों जातियों को लाभ होता है, यानी जिसमें दोनों को प्रॉफिट होगा। जो दो स्पीसीज जो आप कह सकते हो इंटरेक्शन कर रही हैं उन दोनों को यदि प्रॉफिट हो तो ऐसा रिलेशन कौन सा है? Predation, parasitism, commensalism and mutualism. तो ऐसा रिलेशन जिसमें दोनों को प्रॉफिट है वो कौन सा होता है? फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, म्यूचुअलिज्म। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है 70 number question, which animal pair in ecosystem is belong to the secondary trophic level. कौन से यहाँ पे इसके अंदर जंतु ऐसे हैं जो सेकेंडरी ट्रॉफिक लेवल से रिलेटेड है? फर्स्ट ऑप्शन फाइटोप्लैंक्टन, ग्रास, तो ये तो इसमें प्राइमरी में यानी प्रोड्यूसर के अंदर आएंगे। Zooplankton, grasshopper, bird faeces, man and lion. तो इसके अंदर आपको पूछा है सेकेंडरी ट्रॉफिक लेवल है उससे बिलोंग करने वाले एनिमल पूछे तो वो आ जाएगा इसमें जू प्लैंक्टन एंड ग्रास होपर। ये सेकेंडरी ट्रॉफिक लेवल से क्या करते हैं, बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 71 number question, when was the air pollution prevention and control act implemented in India? India में ये जो air pollution prevention and control act है कब इंप्लीमेंट किया गया? 1971 में, 91, 1917 में, 1980 में, 1981 में। तो ये कब इंप्लीमेंट किया गया था? 1981 में ये एक्ट है वो इंप्लीमेंट किया गया था इंडिया के अंदर। नेक्स्ट है 72 number question, total number of cells in a typical angiosperm of mature embryo sac are. जो एंजियोस्पर्म है उसका जो एंडोस्पर्म है उसमें कितनी सेल्स होती हैं? तो देखिए इसके अंदर जो आपको पूछा एंजियोस्पर्म जो है मैच्योर उसके एम्ब्रियो सेक में कितनी सेल्स होती है, तो आपको पता है इसके अंदर जो 7 सेल्स होती हैं और 8 उसके अंदर क्या होते हैं, न्यूक्लियस होते हैं। 8 उसके अंदर क्या होते हैं, न्यूक्लियस होते हैं। तो यहां पर एंजियोस्पर्म में ओनली क्या पूछा आपको कि मैच्योर एम्ब्रियो के अंदर सेल्स कितनी होती हैं, तो इसमें सेल्स कितनी होंगी, 7 सेल होती है और 8 क्या होते हैं उसमें, न्यूक्लियस होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है example of purine nitrogen base. Purine nitrogen क्षार का उदाहरण है प्यूरिन। तो प्यूरिन के अंदर क्या आता है, एडिनिन और गुआनिन आते हैं। तो यहाँ पर दे रखा है cytosine, thiamine, uracil and guanine. तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, गुआनिन। एडिनिन और गुआनिन जो होते हैं वो क्या होते हैं, प्यूरिन नाइट्रोजनस बेस होते हैं। ओके, नेक्स्ट है which variety of mustard crop is resistance to white rust disease. White rust disease है उससे रेजिस्टेंस करने वाली मस्टर्ड की कौन सी क्रॉप है? तो इसमें पूछा है, ये पहला ऑप्शन दिया है पूसा सरोनिम, फिर है पूसा शुभ्रा, फिर है पूसा कोमल और फिर है पूसा सदाबहार। तो इसमें कौन सी ऐसी वेराइटी है जो व्हाइट रस्ट डिजीज से रेजिस्टेंस करती है मस्टर्ड को, तो वो है पूसा स्वर्णिम। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है 75 number question, which of the following fish is found in fresh water. Fresh water fish इसमें से कौन सी है? आपको ये 4 फिशेज के नाम है, हिल्सा, सरडाइन, मैकेरल और कॉमन कार्प। इनमें से आपको ये पूछा है कि कौन सी फिश ऐसी है जो फ्रेश वाटर है। तो यहाँ पर देखिए हिल्सा, सरडाइन, मैकेरल, ये तीनों ही फिश है मेराइन वाटर फिशेज हैं। तो यहाँ पर कौन सी हो गई? कॉमन कार्प क्या है? फ्रेश वाटर फिशेज है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इसके अंदर देखते हैं अपन 76 number, to which of the following phylum Sepia belong to. Sepia या जिसको इसमें बोलते हैं कटल फिश, कौन से फाइलम से इसके अंदर बिलोंग करती है? पहला ऑप्शन है इसके अंदर दे रखा आपको Porifera, Arthropoda, Mollusca and Echinodermata. तो ये जो कटल फिश है सीपिया, ये किस फाइलम से बिलोंग करती है? मोलस्का फाइलम से बिलोंग करती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन 77, 77, the excretory organ of cockroach. Cockroach जो है, जो आर्थ्रोपोडा फाइलम का मेंबर है, इंसेक्टा है, क्लास के अंदर आता है, इसमें कौन सा एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है? Malpighian tubules, nephridia, flame cells, kidney. तो कौन सी इसके अंदर एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर, एक्सक्रीटरी ऑर्गन कौन सी होती है? मेलपिगियन ट्यूबुल्स। मेलपिगियन ट्यूबुल्स की हेल्प से ये वेस्ट मटेरियल को बॉडी से क्या करता है? रिमूव करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 78, the structure that connect the middle ear cavity with the pharynx. Middle जो ईयर है, मिडल ईयर को फेरिंग्स से कनेक्ट करने वाली स्ट्रक्चर आपको पूछा है। तो pinna, external auditory meatus, ear drum, Eustachian tube, Eustachian नलिका। तो इनमें से कौन सा पार्ट है जो मिडल ईयर को फेरिंग्स से कनेक्ट करता है? तो इसमें करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा Eustachian tubes. Eustachian tubes, Eustachian नलिका है वो फेरिंग्स और मिडल ईयर को क्या करती है? कनेक्ट करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है example of fibrous joint. Fibrous joint, fibrous joint है वो इमूवेबल जॉइंट होते हैं। कहां प्रेजेंट होते हैं? Between humerus and pectoral girdle, between flat skull bones, between atlas and axis, between carpal and metacarpal of thumb. तो ये जो फाइब्रस जॉइंट, फाइब्रस जॉइंट वहां पर होते हैं जहां पर मोमेंट नहीं होता। तो कहां होंगे? Between flat skull and bones, यहां पर प्रेजेंट होते हैं फाइब्रस जॉइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें है half of the upper jaw has what number of molars. Molars की जो नंबर है ऊपरी जबड़े के अंदर, जो अपर जा है उसके अंदर मोलर्स की संख्या कितनी होती है, और वो भी किसमें पूछी आपको? हाफ। तो आपको पता ही है कि जो डेंटल फॉर्मूला होता है वो होता है 21 23, 2123 एंड 2123। इसमें 2 जो होते हैं हाफ में ये इंसीजर होते हैं, 1 के क्या होता है केनाइन, और ये होता है प्रीमोलर, 2 होते हैं प्रीमोलर और 3 क्या होते हैं मोलर। ठीक है, मोलर्स।
मोलर्स। तो क्या पूछा, half of the upper jaw has what number of molars. Molars कितने होते हैं? तो मोलर्स इसके अंदर कितने होंगे? 3 मोलर्स होंगे। कितने होंगे? 3 मोलर्स होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which cell organelles form the basal body of cilia and flagella. Flagella और सीलिया जो है इनकी बेसल बॉडी का फॉर्मेशन कौन सा सेल ऑर्गेनल्स करता है? राइबोसोम, प्लास्टिड, माइटोकॉन्ड्रिया, सेंट्रियोल। तो इसके अंदर कौन सा सेल ऑर्गेनल्स है जो फॉर्मेशन करेगा बेसल बॉडी का? कौन सा आ जाएगा? सेंट्रियोल है, वो बेसल बॉडी का फॉर्मेशन करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखते हैं अपन। 82, which of the following structure cover the anterior portion of sperm. जो स्पर्म है उसकी एंटीरियर पोर्शन को कवर करने वाली, यानी उसके जो हेड पार्ट है उसको कवर करने वाली स्ट्रक्चर का क्या नाम है? कैप लाइक स्ट्रक्चर होती है, acrosome, neck, middle piece, tail. इसमें क्या जाएगा? एक्रोसोम है वो कवर करती है एंटीरियर पोर्शन को, यानी हेड पोर्शन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है 83, which genotype is responsible for human blood group AB. AB के लिए कौन सा? तो इसके अंदर आपको पता ही है कि ह्यूमन ब्लड है एबी, इसके अंदर जो जीनोटाइप होगा, जो जीनोटाइप होगा, जीनोटाइप, जीनोटाइप होगा वो कौन सा होगा? फर्स्ट है इसके अंदर ऑप्शन आई ए आई ए, फिर है आई बी आई बी, फिर आई आई और फिर है आई ए बी। तो ए बी जो ब्लड ग्रुप होता है उसमें दोनों जीनोटाइप होते हैं आई ए एंड आई बी। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ नंबर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है 84, genetic code which code for phenyl alanine. Phenyl alanine एक अमीनो एसिड है जो कौन से जेनेटिक कोड को कोड करता है? AUG, ACU, UUU and GUG. तो कौन से कोड करता है? ट्रिपल यू, यूयूयू को फिनाइल एलानिन जो अमीनो एसिड है वो कोड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 85, example of secondary lymphoid organ. Secondary lymphoid organ का एग्जांपल आपको पूछा है। फर्स्ट है इसके अंदर बोन मेरो, सेकंड है स्टमक, फिर है थाइमस और फिर है स्प्लीन। तो यहाँ पर सेकेंडरी पूछा है तो सेकेंडरी में इसके अंदर आ जाएगा स्प्लीन। स्प्लीन का नाम आता है, टॉन्सिल का नाम आता है, दोनों ही कैसे होते हैं? सेकेंडरी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 86 number, statins which is used for lowering blood cholesterol is produced from. Statin एक क्या है? ब्लड कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए यूज किया जाता है। ये किससे प्राप्त होता है? तो फर्स्ट ऑप्शन है ईस्ट, फिर है इसमें बैक्टीरिया, वायरस एंड एल्गी। तो ये जो स्टेटिन है वो किससे मिलता है अपने को? ईस्ट है, उससे इसके अंदर प्रोड्यूस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 87, population interaction in which one species get benefited and the other one is neither harmed nor benefited. यानी एक को यहाँ पर बेनिफिट हो रहा है लेकिन दूसरी स्पीसीज को ना ही तो इसके अंदर कोई हार्म हो रहा है, नुकसान हो रहा है, ना ही प्रॉफिट हो रहा है। ऐसे रिलेशन को क्या बोलेंगे? म्यूचुअलिज्म। म्यूचुअलिज्म जो है उसमें तो दोनों को क्या होता है? प्रॉफिट होता है। हाँ, कॉमेंसलिज्म, प्रीडेशन, पैरासिटिज्म, तो इसमें एक को प्रॉफिट होता है, दूसरे को ना प्रॉफिट होता है ना ही इसके अंदर हार्म होता है। तो इसका रिलेशन है कॉमेंसलिज्म। ओके, नेक्स्ट है 88, 88 जो है वो फाइटोप्लैंक्टन्स आर, ये पूछा कि फाइटोप्लैंक्टन्स क्या है, सेकेंडरी कंज्यूमर है, प्राइमरी कंज्यूमर है, प्रोड्यूसर है, डिकम्पोजर। जो जो फाइटोप्लैंक्टन होते हैं, जो वाटर के जो सरफेस है उस पर प्रेजेंट होते हैं, फाइटोप्लैंक्टन क्या होते हैं, प्रोड्यूसर होते हैं। फाइटोप्लैंक्टन क्या होंगे, प्रोड्यूसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 89, which protein coded by gene cry control the corn borer. ये क्वेश्चन वापस से रिपीट हो गया, पहले ही ये अलग से इसके अंदर अलग टाइप से पूछा गया है। वहां पर आपको इसके अंदर पूछा गया था कि प्रोटीन का नाम पूछा था, है ना, प्रोटीन का जो नाम पूछा था, यहाँ पर इसके अंदर नाम दे दिया गया है कि कॉर्न बोरर जो है उसको कौन सी क्राई प्रोटीन है वो कोड करती है। फर्स्ट है फर्स्ट एसी, फिर है फर्स्ट एबी, सेकंड एसी और फिर है first AC and second AB. तो इसके अंदर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फर्स्ट एबी जो है ये कॉर्न बोरर जो है उसको कंट्रोल करने वाली इसमें प्रोटीन है। नेक्स्ट है हाँ 90 नंबर क्वेश्चन जो लास्ट क्वेश्चन है, इन ए कोराई एंजाइम, ये पूछा है इन ई कोराई एंजाइम यानी जिसको बोलते हैं ई कोलाई, ई कोराई, ई कोराई है इस्चेरिचिया कोलाई जो है एंजाइम, उसमें आर जो है ये किससे रिलेटेड है, आर है वो किससे रिलेटेड है, किसको डिनोट कर रहा है। फर्स्ट है इसके अंदर जीनस को, फिर है फैमिली को, फिर है ऑर्डर को और लास्ट है स्ट्रेन को। तो ये जो आर है ये किसको डिनोट कर रहा है, ये डिनोट कर रहा है स्ट्रेन को डिनोट कर रहा है, ठीक है। तो ये थे 30 क्वेश्चन जो लगभग इसके अंदर आप ये कह सकते हैं एनसीईआरटी जो 11th और 12th एनसीईआरटी है उसी से रिलेटेड क्वेश्चन थे। थैंक यू, जय CLC.